नमस्कार, मैं रवीश कुमार। एक सवाल आप खुद से पूछिएगा कि आप स्लम झुग्गियों को कैसे देखते हैं। ये स्लम जिन्हें आप Hindi में झुग्गियां कहते हैं, इनका नाम आते ही आपके जहन में क्या क्या तस्वीरें उभरती हैं। इस सवाल से पहले एक और सवाल पूछिएगा कि आप कौन हैं। इस सवाल का जवाब मिलते ही आपको पहले सवाल का जवाब मिलने लगेगा कि आप स्लम को कैसे देखते हैं। एक गरीब और साधारण कमाने खाने वाला स्लम को कैसे देखता है, एक अमीर या मिडिल क्लास का आदमी स्लम को कैसे देखता है। अगर आप साधारण व्यक्ति हैं तो आपको ये झुग्गियां इस दुनिया में किसी तरह से जीने की जगह लगेंगी। शहर को तरह तरह की सेवाएं देने वाले लोगों की बस्ती है ये। साफ पीने का पानी नहीं है, शौच के लिए तमाम तकलीफें हैं। इसके बाद भी यहां लाखों लोगों के घर हैं। पांच से लेकर पचास साल से लोग यहां रह रहे हैं। बेतरतीब बनी ये झुग्गियां अक्सर लोगों को गंदगी नजर आती हैं। यही वे झुग्गियां हैं जो दिल्ली या मुंबई को सिंगापुर, शंघाई नहीं बनने देती हैं, उन्हें लगता है। इन अवैध वैध झुग्गियों में अर्थव्यवस्था की चमक का राज है। सस्ते मजदूर ही नहीं, यहां से सस्ता माल भी बनकर तैयार होता है, जिससे हमारा उद्योग और कारोबार जगत फलता फूलता है। अगर आप अमीर हैं, मध्यम वर्ग के हैं, तो आपको ये लगना ही चाहिए कि ये स्लम यानी झुग्गियां शहर को गंदा करती हैं, शहर की खूबसूरती बिगाड़ देती हैं। लेकिन इससे पहले आप इस बात का भरोसा कर लीजिएगा कि क्या साधन संपन्न लोग अतिक्रमण नहीं करते हैं, शहर को गंदा नहीं बनाते हैं? क्या वाकई उनके मकान लीगल ही होते हैं? गरीब तो मजबूरी में करता है, लेकिन अमीर लालच और ताकत के बल पर करता है। दिल्ली के किसी भी पौश कहे जाने वाले मोहल्लों में आपको कई घर मिलेंगे जो एम सी डी और अन्य एजेंसियों को मोटा माल पहुंचाकर नियमों में इधर उधर से छेड़छाड़ कर बनाए गए होते हैं। मोहल्ले के पार्क के आसपास सड़क या पब्लिक स्पेस में अपनी कार खड़ी कर देने वाले भी रोज शहर का अतिक्रमण करते हैं और कारों की झुग्गियां बसाते हैं। दिल्ली में ही अमीर लोगों ने कुछ जगहों पर कब्जा किया और बाद में कुछ फाइन और रिश्वत ले देकर लीगल बना लिया। वो आजकल लीगल एक्सपर्ट भी हैं वहां रहने वाले कई लोग। ज्यादातर जगहों पर बालकनी को कमरे में बदल लेते हैं और राजनीतिक दल पर दबाव डालकर एक मंजिल के ऊपर दो मंजिल, फिर दो मंजिल के ऊपर तीन मंजिल का मकान बनाने की छूट हासिल कर लेते हैं। नियम बदल बदल दिए जाते हैं। पिछले दिनों मजदूर आंदोलन के संदर्भ में गुड़गांव गया था। वहां गांव के रसूखदार लोगों ने मजदूरों के लिए नरक तुल्य कमरे बनाए हैं। झुग्गियां सिर्फ गरीब नहीं बसाते, अमीर भी बसाते हैं गरीबों से कमाने के लिए। चेन्नई में आपने देखा होगा कि किस तरह से राजनीतिक शह वाले बिल्डरों ने कानून बदलवाकर उन जगहों का अतिक्रमण कर हाउसिंग सोसाइटी बनाया, जिसे प्रकृति ने अपने भविष्य के लिए सुरक्षित रखा था। नतीजा यह हुआ कि पूरा शहर बाढ़ में डूब गया। गरीब कहां रहेगा, इस सवाल का जवाब पहले आना चाहिए, बजाय इसके कि झुग्गी कब हटेगी। दिल्ली में डी डी ए से आप पता कीजिए कि इस एजेंसी ने कितने घर एच I जी और एम आई जी के लिए बनाए और कितने घर एल I जी के लिए बनाए? एल I जी के मकानों को गरीबों ने खरीदा या उसे भी अमीर या मिडिल क्लास के लोगों ने खरीदा? अब जाकर सरकारें कह रही हैं कि गरीबों को घर देंगे वो। अरविंद केजरीवाल ने लेफ्टिनेंट गवर्नर को एक पत्र में लिखा है कि पांच साल में वो झुग्गियों की जगह पक्के मकान बनाकर देंगे। गुजरात में मुख्यमंत्री का चुनाव लड़ते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा था वहां की पचास लाख लोगों को घर बनाकर देंगे। प्रधानमंत्री बनने के बाद दो हज़ार बाईस तक सबको घर देने का वादा कर रहे हैं। मिल जाएगा तो इन दोनों को मुबारकबाद का कार्ड जरूर भेजिएगा। shakur basti में जब पांच सौ झुग्गियां तोड़ी गई तो राजनीति हो रही है। कम से कम इसी के बहाने गरीबों के घर को लेकर बहस का मौका आया है। आधी रात को अरविंद केजरीवाल का पहुंच जाना या देर से ही सही राहुल गांधी का पहुंच जाना, पहुंचने की राजनीतिक प्रतिस्पर्धा और बयानी हमलों से क्या गरीबों के घर के जवाब मिलते हैं? दिल्ली हाईकोर्ट ने रेलवे से कहा है कि यह बहुत अमानवीय कार्रवाई थी, आपने पिछली गलतियों से कुछ नहीं सीखा, आपको लोगों की चिंता नहीं है। तेईस दिसंबर दो हज़ार चौदह को पी आई बी की एक प्रेस रिलीज है जिसके अनुसार संसद ने National Capital Territory of Delhi laws bracket में special provisions amendment bill pass किया है। यह एक्ट दो हज़ार ग्यारह का था जिसकी वैधता को बढ़ाकर दो हज़ार सत्रह तक कर दिया गया है। इसके अनुसार दो हज़ार छह से पहले के किसी भी अतिक्रमण या झुग्गी को हटाया नहीं जा सकता है। हटाने से पहले उनके पुनर्वास की व्यवस्था करनी ही होगी। फिर भी झुग्गियां दिल्ली में तोड़ी जा रही हैं। नोटिस की बात नहीं है, क्या पुनर्वास की व्यवस्था के बाद झुग्गियों को हटाया गया या हटाया जा रहा है? Delhi urban shelter improvement board ने दो हज़ार बारह में एक सर्वे किया था जिसके अनुसार दिल्ली में छह हज़ार तीन सौ तैंतालीस झुग्गियां हैं। झुग्गियां, नियमित कॉलोनी, अनियमित कॉलोनी, क्लस्टर, ये सब अलग अलग कैटेगरी हैं दिल्ली में। नब्बे फीसदी झुग्गियां सार्वजनिक जमीन पर बनी है और इनमें से अट्ठाईस फीसदी झुग्गियां रेलवे की जमीन पर बनी है। दो हज़ार ग्यारह में Delhi urban shelter improvement board ने एक एक्शन प्लान बनाया कि पंद्रह तक, इस साल तक दिल्ली को झुग्गी मुक्त बना देंगे। इसके एक्ट में लिखा हुआ है कि बोर्ड पहले सरकार से सलाह मशविरा कर झुग्गी झोपड़ी को दूसरी जगहों पर बसाएगा। दो हज़ार पंद्रह तो बीत रहा है, क्या दिल्ली झुग्गियों से मुक्त हुई? मुक्त होने का क्या मतलब है? झुग्गियों को नियमित करना या उन्हें हटाकर कहीं और बसाना? इस बीच दिल्ली सहित देश के कई शहरों में झुग्गियों को तोड़ने का सिलसिला जारी है। पिछले साल नवंबर महीने में दक्षिण दिल्ली की रंगपुरी पहाड़ी में डिमोलिशन हुआ। दो हज़ार लोग बेघर हो गए, नौ सौ स्कूली बच्चे भी, उनका भी घर टूट गया। तब डी डी ए के अधिकारियों ने नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का आदेश दिखा दिया। इसी साल अगस्त में राजघाट की तरफ जाने वाले वी I P के काफिले का हवाला देकर रेलवे ने हाफिज नगर की झुग्गियों में नोटिस चिपका दिया। भैरव मार्ग के पास जनता कैंप में भी यही हुआ। दोनों जगहों पर छह सौ परिवार बेघर हो गए। जाहिर है shakur basti की यह घटना बड़े सवालों के जवाब मांग रही है। इन झुग्गियों को हटाकर पुनर्वास के लिए क्या किया जा रहा है? अवैध कॉलोनियों को नियमित करने के लिए क्या किया जा रहा है? इसी दिल्ली में shakur basti की झुग्गियों से पहले रेलवे और डीडीओ डी डी ए ने झुग्गियों का डिमोलिशन किया है।
इस साल अगस्त में जब डी डी ए ने मेहरौली में चालीस झुग्गियों को तोड़ा, तब मुख्यमंत्री केजरीवाल ने लेफ्टिनेंट गवर्नर नजीब जंग को तीन पन्नों का पत्र लिखा कि डी डी ए ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि इन्हें तोड़ने से पहले पुनर्वास की कोई व्यवस्था नहीं की गई। अखबारों की रिपोर्ट के अनुसार तब भी कथित रूप से एक बच्चे की मौत हुई थी। सवाल सिर्फ shakur basti की झुग्गियों का नहीं है, बाकी झुग्गियों के बारे में हमारी राजनीति और सरकारी एजेंसियां अंतिम फैसला बताएंगी, कब बताएंगी, ताकि लाखों लोगों को बेघर होने का रोज डर न सताए। संसद में रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने बयान दिया कि दिल्ली पुलिस की मौजूदगी में बारह दिसंबर को shakur basti रेलवे स्टेशन से सटी कुछ झुग्गियों को हटाया गया है। इनके कारण नया पैसेंजर टर्मिनल बनने में दिक्कत आ रही है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने भी ट्रैक के किनारे सफाई न होने के कारण फाइन कर दिया था। इसी तरह के अतिक्रमण से ट्रैक पर कचरा फैल जाता है और लोग खुले में शौच करते हैं। बताइए, ये लाइन है उनके बयान में। चौदह मार्च दो हज़ार पंद्रह को नोटिस दिया गया था, तीस सितंबर को दिया गया, फिर दस दिसंबर को दिया गया कि बारह दिसंबर को तोड़ देंगे। रेल मंत्री ने कहा कि दिन के वक्त झुग्गियों को तोड़ा गया है, ना कि आधी रात को, जैसा कि मीडिया रिपोर्ट में कहा जा रहा है। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने तो बारह दिसंबर के दिन सुबह साढ़े सात बजे ट्वीट किया था कि इतनी सर्दी में रेलवे वालों ने पांच सौ झुग्गियों को तोड़ा है, भगवान उन्हें माफ नहीं करेगा। क्या केजरीवाल ने डिमोलिशन से पहले ट्वीट कर दिया या रेल मंत्री ने कुछ और कहा? इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के अनुसार मुख्यमंत्री केजरीवाल ने एक दिसंबर को रेल मंत्री को एक पत्र लिखा था, कहा था कि वे रेल लाइनों के किनारे बस्तियों के पुनर्वास को प्राथमिकता दें। उस पत्र में मुख्यमंत्री ने सेफ्टी जोन में बसे छह जे जे क्लस्टर का मुद्दा उठाया था, जिनका मामला नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के सामने है। इस पत्र में यह भी लिखा है कि एम सी डी के स्लम एवं जे जे विंग को आठ हज़ार प्लॉट डी डी ए को देने हैं, जिन्हें जे जे क्लस्टर वाले को दिया जाना है। राजनीतिक टकराव के बहाने कोई अपनी जमीन को बचाए रखना चाहता है, कोई फिर से हासिल करना चाहता है। बेहतर तरीका यही होगा कि सभी ये बताएं कि झुग्गियां क्यों हटाई जा रही हैं, क्या अब नहीं हटाई जाएंगी। तो Prime Time में हम बात करेंगे, हमारे साथ गौतम भान साहब हैं, आप सीनियर कंसल्टेंट हैं Indian Institute for Human Settlements Bangalore में। झुग्गी झोपड़ी पुनर्वास और इन सब नीतियों को एक विषय के रूप में आप अध्ययन करते हैं, तो ये भी एक विषय है आध्यात्मिक और धार्मिक विषयों के अलावा। दिलीप पांडे साहब हैं, प्रवक्ता हैं आम आदमी पार्टी के, जे पी अग्रवाल साहब हैं वरिष्ठ नेता Congress के, विजय गोयल साहब हैं सांसद BJP के। दिलीप पांडे जी, आ, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि रेल मंत्री कह रहे हैं कि मार्च दो हज़ार चौदह से इन्हें नोटिस भेजा जा रहा है, मार्च के महीने से, फिर सितंबर में, फिर दिसंबर में भेजा गया है, ठीक है, इतना लंबा वक्त इन्होंने लिया, क्या इन चरणों पर कभी आपकी पार्टी को या आपकी सरकार को पता नहीं था कि रेल विभाग नोटिस भेज रहा है, इसके लिए कुछ करना है?
रवीश जी, सही बात तो ये है कि दिल्ली के अंदर आए दिन ऐसी घटनाएं होती हैं और हमारे कार्यकर्ता, पार्टी के तमाम लोग पूरी कोशिश करते हैं कि ये झुग्गियां न टूटें और जो सर से छत है वो सरकार, किसी कोई भी सरकार हो, केंद्र सरकार हो चाहे दिल्ली सरकार हो, इनके सर से छत न छीने। यह भगवान मुहैया कराता है, सरकारें नहीं मुहैया कराती हैं, तो वो गलती हम ये ना हो। अब जब झुग्गियां टूटती है ना, हर बार ऐसा होता है कि जो कंसर्न डिपार्टमेंट, चाहे डी डी ए हो चाहे रेलवे हो, वो हर बार तीन चार नोटिस की कॉपी को लेकर आए जाते हैं और कहते हैं ये देखिए हमने दिखा दिया था। हकीकत यह कि इन झुग्गियों में कम पढ़े लिखे लोग होते हैं जिनको इन नोटिसों में लिखे हुए शब्दों का मतलब नहीं पता होता है। ये नोटिस उन तक पहुंचते हैं कि नहीं पहुंचते हैं इसका भी कोई पुख्ता सबूत नहीं है, लेकिन ये नोटिस तब जरूर दिख जाते हैं जब ये झुग्गियां टूट जाती हैं और क्यों तोड़ी गई इसका सवाल किया जाता है। तो ये अपने आप में एक तलिस्म है जिसका रहस्य सुलझाना अभी बाकी है। महत्वपूर्ण बात यह है कि रेलवे चाहे नोटिस दे चाहे ना दे, जब झुग्गियां तोड़ी हैं तो कानून का उल्लंघन क्यों किया, यह बड़ा प्रश्न है।
क्या आपकी सरकार को पता था? मैंने ये नहीं पूछा दिलीप साहब, दिलीप साहब मैंने ये नहीं पूछा कि क्या उन लोगों को पता था कि ऐसी कोई नोटिस आई है। मैं आपसे सहमत हो सकता हूं कि हो सकता है कि ऐसे नोटिस फाइल में हो लेकिन वहां ना लगाई गई हो, लेकिन इसके पुख्ता जानकारी मेरे पास नहीं है।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं पता था, बिल्कुल
मैंने सवाल आपसे ये किया था कि क्या आपकी सरकार को पता था ये जो Delhi urban improvement trust board board है, क्या इसको पता था कि तीन तीन नोटिस आए हैं?
बिल्कुल बिल्कुल नहीं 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 बिल्कुल ये गलत बात है। बल्कि जिस दिन ये शनिवार को झुग्गियां तोड़ी गई तो सोर्सेस के हवाले से खबरें चल रही थी कि डूसिप को इन्वॉल्व किया गया था, लेकिन मुख्यमंत्री महोदय ने जब बात करी रविवार के दिन तो रेलवे ने उनके सामने स्वीकार किया कि डूसिप को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया गया, जो सरासर दिल्ली स्पेशल जो एक्ट है उसका उल्लंघन है, जो दो हजार चौदह में एनेक्ट हुआ था ये उसका उल्लंघन है।
हम्म
डूसिप को ही नोडल एजेंसी बनाया गया था कि किसी भी तरह के रिसेटलमेंट की जब बात आएगी तब डूसिप को कॉन्फिडेंस में लिया जाएगा।
हम्म
ये जो ये जो आप आपने बताया अपनी रिपोर्ट में कि जनवरी दो हज़ार छह के पहले की झुग्गियां नहीं तोड़ी जाएंगी, यह तय करने का भी अधिकार, सर्वेक्षण करने का भी अधिकार, ये सारे अधिकार डूसिप के पास हैं। अगर रेलवे को झुग्गियां तोड़नी है तो डूसिप को विश्वास में लेना सबसे जरूरी काम है, जो नहीं लिया गया और कानून का उल्लंघन किया गया है, एक्ट का उल्लंघन किया गया है।
ठीक है, हम्म ठीक है। विजय गोयल साहब, क्या आप मुझे बताएंगे, दिलीप पांडे ने जो एक बात कही है कि जो डूशिप का जो वो नाम ले रहे हैं, मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि ये दिल्ली अर्बन इंप्रूवमेंट बोर्ड है जिसका काम है कि झुग्गी झोपड़ियों के पुनर्वास की व्यवस्था करे। क्या रेलवे ने इस बोर्ड को बताया था? क्योंकि इस बोर्ड के अधिकार के कानून एक्ट को आपकी ही संसद ने, आपकी पार्टी ने जो सरकार में केंद्र में इसे पास किया था, दो हज़ार सत्रह तक इसकी वैधता को बढ़ाया था। ठीक है, तो कानून आपको पता होना चाहिए, रेल मंत्री को भी पता होना चाहिए कि ये जो नोटिस भेजा जा रहा है, क्या दिल्ली अर्बन इंप्रूवमेंट बोर्ड को भेजा गया था ये नोटिस?
रवीश, आप आप डिबेट किस चीज पर करना चाहते हैं?
हम्म
आप डिबेट अगर इस चीज पे करना चाहते हैं कि भाई झुग्गी झोपड़ी रहनी चाहिए, नहीं रहनी चाहिए, जो उनको अगर कहीं अगर अगर उनको हटाना है तो उनको अल्टरनेटिव स्थान देना चाहिए, और इनके अंदर हालत क्या है, नरकीय हालत कैसी है, उसके बारे में चर्चा करनी है, या ये पर्टिकुलर केस में चर्चा करनी है।
हम्म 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 हम्म
अगर आपको पर्टिकुलर केस में ईमानदारी से चर्चा करनी है तो एक बात समझिए जी, जिस भी झुग्गी झोपड़ी के अंदर कभी भी डिमोलिशन होता है उसमें महीनों पहले ये पता लग जाता है।
हम्म हम्म
अगर वो गलत भी डिमोलिशन हो रहा होता है और सही भी डिमोलिशन हो रहा होता है, कानून के हिसाब से भी हो रहा होता है, बिना कानून के हिसाब से भी हो रहा होता है, पर महीनों पहले ये जानकारियां आ जाती हैं। इसी तरीके से यहां भी महीनों पहले जानकारी थी।
कमाल है।
मैं कोई रेल मैं कोई रेलवे का प्रवक्ता नहीं हूं जो मुझे रेलवे का डिफेंड करना है, किंतु मुझे कहना है डूसिट का काम कुछ भी नहीं करती डूसिट।
हाँ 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 नहीं करना है ना, क्योंकि आपको लगता होगा कि डिफेंड करने लायक नहीं है।
ये सुनिए, डूसिट काम कुछ भी नहीं करती।
हाँ
एक मिनट, नहीं डिफेंड करने लायक और नहीं लायक की उसकी बात नहीं है, क्योंकि ये खेल नोटिसों का नहीं है, इसके अंदर सबको जानकारी होती है।
हाँ हाँ
अगर ये ग्यारह बजे, अगर बारह बजे ये डिमोलिशन हो रहा है, उसके बाद चीफ मिनिस्टर जो हैं वो रात के ग्यारह बारह बजे उसको करते हैं, तो बारह घंटे तक उनको सूचना नहीं मिले, और उनका एम एल ए जो कि मंत्री भी हो, सत्येंद्र जैन भी हो, उसके इलाके का हो, और वो महीनों से ये भी कह रहा हो कि नहीं नहीं आप चिंता ना करो, मैं किसी को कुछ नहीं होने दूंगा, कुछ नहीं होने दूंगा, उसके बावजूद ये हो जाए।
हाँ हम्म आप कह क्या रहे हैं विजय जी? आप कह रहे हैं कि डिमोलिशन हो जाना चाहिए था, आप ये कह रहे हैं?
सुनिए, मैंने तो नहीं कह रहा, आप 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 ये बात मुझे कह रहे हैं, मैं बात नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं इन सबकी जानकारी में था।
हाँ नहीं, तो आप ये कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री को बारह घंटे बाद पता चला तो वो गए, उससे पहले हो जाना चाहिए था। आप क्या कह रहे हैं? तो मैं बात समझ नहीं रहा हूं। वो ठीक है, उसके बारह घंटे बाद राहुल गांधी गए, मेरा ये सवाल नहीं है कि कौन कब गया।
उससे पहले मैं ये कह रहा हूं मुख्यमंत्री सिर्फ रवीश रवीश मेरा सवाल यह है,
मैं ये जानना चाहता हूं कि रेल मंत्रालय ने, देखिए इसके पहले भी झुग्गियां यहां से तोड़ी जा रही हैं, दिल्ली में बार बार तोड़ी जा रही हैं। जब ये नियम बन गया है कि तोड़ने से पहले पुनर्वास की व्यवस्था करेंगे, तो बिना पुनर्वास के ये चोरी छुपे झुग्गियां क्यों तोड़ी जा रही हैं?
रवीश आप बात को समझिए, बात को आपने जो सारा विषय रखा है उस रखने के बाद हमें आपके ही विषय का समर्थन करना पड़ेगा जिस तरीके से आपने रखा है, किंतु आप विषय को समझने की कोशिश करो। जो मैं कह रहा हूं आपको जी, मेरे मुंह में मत शब्द डालो।
हम्म
उसका कारण क्या है, मैं ये कह रहा हूं सिर्फ राजनीति हो रही है। जो रात के ग्यारह बजे कर रहा है एस एम एस कर रहा है, ट्वीट कर रहा है, वो राजनीति कर रहा है।
हम्म हम्म
जो उसके बाद एक बजे जा रहा है वो राजनीति कर रहा है। मैं ये कह रहा हूं जब ये झुग्गियां बारह बारह बजे टूट रही थी तब ये नेता लोग कहां थे, और उसके अंदर जो आम आदमी पार्टी का एम एल ए है, जो मंत्री है, वो वहां पर था।
आप भी हम्म आप कहां थे? आपके पार्टी के कहां थे? बस तोड़ने वाले तो आप लोग थे। विजय जी, आप क्या कह रहे हैं?
मेरी बात नहीं समझ रहे आप, मेरी बात नहीं समझ रहे जी।
आप क्या कह रहे हैं? तोड़ने वाले आप हैं, आपके रेल मंत्री का विभाग है, आप कह रहे हैं वो कहां थे?
आप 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 रवीश जी क्या आप क्या समझ रहे? मैं तो पॉलिटिक्स नहीं कर रहा। नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए सुनिए, तोड़ना बिल्कुल गलत है, किंतु मैं ये, ये मैं ये राजनीति नहीं कर रहा, मैं ट्वीट कर रहा हूं और मैं जाके कर रहा हूं जाके।
तोड़ना गलत है ना।
मेरी पार्टी वाले वहां कंबल बांट रहे हैं, मेरी पार्टी वाले वहां टेंट लगा रहे हैं, मेरी पार्टी को जो करना है वो वो, वो लोकल लोग कर रहे हैं जाके।
आप ट्वीट ना करें, लेकिन आपकी पार्टी के बचाने तो नहीं गए थे। जे पी साहब,
मेरे पार्टी के छह लोग बचाने के लिए खड़े थे, उनकी कौन सुनने वाला था, किंतु उनको पूछिए।
आपने बच आ,
रवीश, आप तो शुरू से मेरे ऊपर पड़ रहे हैं, मतलब मैं आपको सीधी सीधी बात एक बात कह रहा हूं कि लोग नहीं नहीं आप आ, आप समझिए बात को जी, मेरे को मेरे को बात मैं जो आपको बात कह रहा हूं कि भाई एम एल ए सत, एम एल ए सत्येंद्र जैन जो मंत्री हैं उनके इलाके में हो रहा है, वो क्या सो रहे थे उस समय?
मैं तो शुरू से दिलीप पे पड़ा हुआ था, आप कहां से इसमें विक्टिम हो गए साहब? क्या विजय जी, मुझे एक सिंपल जवाब दीजिए कि इतना विवाद हुआ, देखिए आप एम पी हैं, मेंबर पार्लियामेंट हैं, ठीक है, वो सवाल है, वो उनका जवाब देंगे।
लोकल एम एल ए क्या कर रहे थे जब टूट रही थी?
आप मेंबर पार्लियामेंट हैं, कम से कम आप इतनी बहस हुई है, ये तो आपने वेंकैया नायडू जी से पूछा होगा, वो अच्छे मंत्री हैं, मैं नहीं कह रहा खराब मंत्री हैं, पूछा होगा ना कि रीसेटलमेंट को लेके क्या प्लान है, कुछ कर रहे हैं कि सिर्फ केवल यही अनाउंसमेंट होगा कि बाईस तक सबको घर दे देंगे?
नहीं नहीं अच्छे हैं जी। अब अब सुनिए बात को जी, अब अब आप सुनिए, आप सुन लीजिए जो जो
तो इस इस बहस में इनको काउंटर करने के लिए आप कोई प्लान ही बता देते सर।
आप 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 रवीश तथ्यों को जानिए, ये ये तथ्य कैसे होते हैं, सुनिए बात को जी।
बारह दो दिन से बहस हो रही है
इसमें क्या होता है, जो रेलवे है वो जनता की है, वो रेलवे किसी और की नहीं है जी। रेलवे ट्रैक के ऊपर झुग्गियां हैं या कहीं भी झुग्गी हैं, उसके लिए रेलवे को अगर किसी को शिफ्ट करना होता है तो वो उसके लिए जो शिफ्टिंग एजेंसी जो एजेंसी है, चाहे वो दूषित हो, चाहे वो एम सी डी हो, कोई हो, उसको फंड्स देती है जी। इस मामले में रेलवे ने उनको ग्यारह करोड़ रुपए इसलिए दिए थे कि भाई उनको शिफ्टिंग करो। और सबसे बड़ी बात, एक समस्या समझ लीजिए, दिल्ली में अब शिफ्टिंग के लिए जगह नहीं है। केजरीवाल साहब या आम आदमी पार्टी की सरकार जगह ढूंढ ढूंढ के लाए कि भाई ये झुग्गियां कहां बस सकती हैं, तो वहां पर बसाया जाए उनको जी।
तो नहीं हटेगी ना झुग्गियां, जब नहीं है तो नहीं हटेंगी झुग्गियां। आपने कानून पास किया है कि जब तक पुनर्वास की व्यवस्था नहीं होगी झुग्गियां नहीं हटेंगी।
तो तो आप मेरी एक बात समझिए, अगर वो नहीं तो नहीं हटेंगी तो नहीं हटे ना, किंतु उसके बाद रेलवे के ऊपर जो हाईकोर्ट का प्रेशर होगा, जो एन जी टी का प्रेशर होगा, उसका क्या हल निकलेगा, ये इन सबको बैठ के सोचना चाहिए।
हाँ, जे पी अग्रवाल साहब, क्या आप बता सकते हैं? जी अग्रवाल साहब, मैं आपसे जान रहा हूं कि विजय जी कह रहे हैं विजय जी कह रहे हैं कि जो रेलवे है उसने दिल्ली पुलिस को बताया, डूशिप को बताया, अर्बन इंप्रूवमेंट बोर्ड को बताया, क्योंकि पैसा दिया था। लेकिन रेल मंत्री कह रहे हैं कि यह हमारी जमीन है, हमको किसी को बताने की जरूरत नहीं है। वैसे उन्होंने पुलिस दिल्ली पुलिस को बताया था, जिससे बहुत अच्छे संबंध हो सकते हैं सरकार के। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि आपकी पार्टी भी सरकार में थी, ठीक है, आपकी पार्टी के दौर में दिल्ली कॉमनवेल्थ के समय मैं नहीं बताना चाहता कि कितने सौ झुग्गियों को आप लोगों ने हटाया था। आप लोग तो एक्सपर्ट हैं इन झुग्गियों को हटाने बसाने में भी।
मैं रवि जी एक बात बहुत साफ कह दूं, पहले तो आप कानूनी पेज समझ लीजिए इसका कि रेलवे में रेजोल्यूशन पास है कि कोई भी झुग्गी नहीं हटाई जाएगी जब तक उनको ऑल्टरनेटिव एकोमोडेशन नहीं दी जाएगी। दूसरा ये कायदा है कि रेलवे जहां भी ऑपरेशन करेगी जिस स्टेट में, उस स्टेट को कॉन्फिडेंस में लेकर वो ऑपरेशन होगा और तब वहां पे कोई कार्रवाई होगी, वरना उसके अलावा कोई कार्रवाई नहीं हो सकती। इन दोनों मामलों में इन्होंने कानून का उल्लंघन किया है। अब मुझे बड़ा ताज्जुब है दिलीप भाई की बात के ऊपर। आप मालूम कर लें, जिस समय डिमोलिशन हो रहा था सत्येंद्र जैन वहां खड़े थे। अगर सत्येंद्र जैन वहां खड़े थे तो ये माना जाएगा कि ये जो डेमोलिशन हुआ है इसमें आप पार्टी का हिस्सेदारी है, वो भी शामिल थे उनको उजाड़ने के लिए।
कुछ भी।
हम्म
एक तथ्य शायद आप भूल गए, वो और देख लें, एक बच्चे की मौत होने के बावजूद वहां पे डिमोलिशन हुआ।
हम्म
मुझे समझ में नहीं आ रहा कि कौन लोग गए थे, क्या वो इंसान थे या कैसे लोग थे। दरिंदगी की हद है, बच्चे की मौत के बावजूद आपने वहां ऑपरेशन कर दिया। रुक जाते चौबीस घंटे, अड़तालीस घंटे रुक जाते आप।
हम्म
वायदे तो आपने बड़े बड़े करे, हम दो हज़ार बाईस तक मकान बनाकर दे देंगे, लेकिन अगर दो हज़ार बाईस तक मकान बनाना था तो रेल मंत्री को सीधा मुख्यमंत्री को फोन करते, मुख्यमंत्री सीधा रेल मंत्री को फोन करते कि साहब ये गलत हो रहा है, आप इसको रोकिए, हमारा चुनावी वायदा है, हम बेघर नहीं होने देंगे किसी झुग्गी वाले को। और मेरी एक और मांग है, आपके पास छत्तीस हजार मकान बने हैं जो हमारी सरकार ने अपने समय में बनाए थे झुग्गी वालों को शिफ्ट करने के लिए।
जो आप लोग नहीं दे सके थे। हम्म ठीक है। हम्म
कानूनी कानूनी पेश था उसमें, कोर्ट में चले गए थे, उसका वो फॉर्मुलेशन तय नहीं हो पाया।
हम्म
मैं ये कहता हूं कि आप सबसे पहले केजरीवाल साहब को ये अनाउंस करना था कि मैं पांच सौ मकान अलॉट कर रहा हूं, कोई मना नहीं करता, कोई कोर्ट मना नहीं करती। लेकिन आज कोर्ट की बड़ी सख्त टिप्पणी है और ये दोनों सरकारें कटघरे में खड़ी हैं, ये बच नहीं सकते इस गुनाह से।
ठीक है गौतम भांग साहब, ये ठीक है, क्या हुआ था नहीं हुआ था, दिलीप आप आएंगे तो वो जवाब दे दीजिएगा जो जेपी अग्रवाल साहब ने कहा था। लेकिन मैं गौतम भांग साहब को लाना चाहता हूँ कि हाई कोर्ट ने तो कहा ही था कि सभी पक्ष अब अपना अपना हलफनामा देंगे कि उसमें क्या कोऑर्डिनेशन था, तो बातें आधिकारिक तौर पर वहां आएंगी। मैं ये जानना चाहता हूं कि इस पॉलिटिक्स से आप लोग स्लम के बारे में इतना अध्ययन करते रहते हैं, क्या हासिल हुआ? क्या ये सरकारें बता पा रही हैं कि हाँ इसके बाद हम ये ये करने जा रहे हैं रीसेटलमेंट को लेके, या वो जहां पर इन सिटू हैं, जहां पर मौजूद हैं, उसी में इंप्रूवमेंट को लेकर, क्या हमें कुछ ऐसा आश्वासन मिल रहा है क्या?
देखिए, बात यह है कि विवाद किस बात पे होना चाहिए। अभी हम कह रहे हैं कि विस्थापन में कितनी हिंसा जायज है। बात सिर्फ इसलिए हो रही है क्योंकि एक घिनौना चेहरा सामने आया है, क्योंकि एक बच्चे की मृत्यु हुई है। पर विस्थापन खुद एक हिंसा है। वो मौत होती ना होती जब तब भी वो बुरा था।
तब भी वो बुरा था
तो हिंसा ये नहीं है कि जाड़े में टूटना चाहिए कि नहीं, रात में टूटना चाहिए कि नहीं।
या दिन में टूटना।
जब दिन जब बस्ती टूटती है तो आप पंद्रह साल के जीवन को, पचास साल के जीवन को एक दिन में आप उसे हटा देते हैं। तो बात यह है कि पुनर्वास देना, पुनर्वास आप कहां देंगे? पुनर्वास आप देंगे चालीस किलोमीटर दूर, पचास किलोमीटर दूर, बवाना में, सावदा घेवड़ा में, रोहिणी के पास, रोजगार से दूर। बस्तियां बनती हैं काम के लिए, रोजगार के लिए। रोजगार के पास बनती हैं, शहर के अंदर बनती हैं, शहर के बीच में बनती हैं, पचास किलोमीटर दूर नहीं बनती। हमारी बात जो हमेशा तक रही है कि हमारे ना सरकार में इतनी क्षमता है कि वो किफायती और कानूनी आवास बना सके, ना हमारे निजी क्षेत्र के बिल्डर में इतनी क्षमता है कि वो एक, दो और तीन और चार लाख की घर बना सके। तो बनता है, बसता है, बचता कौन है? लोग खुद अपने हाथों से पंद्रह साल बीस साल लेके बस्तियां बनाते हैं। उनकी स्थानीय उन्नति करना बहुत जरूरी है, तोड़ने की बजाय।
तोड़ने की बजाय। लेकिन अगर रेल मंत्रालय ये कहे कि वहां पर हमें उसका विस्तार करना है, अपनी रेल लाइनों का विस्तार करना है, तब तो वो नहीं कर पाएगा।
देखिए, विस्तार विस्तार और विकास की हर परिभाषा में होता है कि आप प्राथमिकता किसको देंगे।
उस हम हाँ हाँ अगर दिल्ली में एक रेल लाइन है, अगर उसी को चौड़ाई करनी है, रेलवे के पास अपनी जमीन है, तो रेलवे क्या करेगा?
जब के, जब मिनिस्टर कहते हैं
अगर रेलवे का भी इसमें पक्ष लाना चाहिए ना कि उसमें, तब क्या करेगी?
बिल्कुल, तो हम ये हम विवाद करें कि अगर एक ही जमीन पे, और आपने शुरुआत में कहा था कि ज्यादातर बस्तियां सार्वजनिक जमीन पे ही हैं, सार्वजनिक जमीन पे हर जनता के हर हिस्से का हक बनता है, तो मतलब रेलवे वाली जनता का हक बनता है और बस्ती वाली जनता का हक बनता है। तो ये विवाद करें कि इस जमीन पे, इस जगह पे प्राथमिकता किसको दी जाए। अगर उस जगह पे रेलवे ट्रैक ही बनना है तो हम नियमित रूप पे पास तीन और चार किलोमीटर की दूरी पे कहां जमीन ढूंढ सके। वसंत कुंज के मॉल के लिए जमीन निकल आती है, सैनिक फार्म बनाने के लिए जमीन निकल आती है, नए एयरपोर्ट और मेट्रो बनाने के लिए जमीन निकल आती है। सिर्फ बस्ती के सवाल पे हमें जमीन नहीं मिलती।
गरीब लोगों को घर देने के लिए नहीं निकल आती है।
दिल्ली शहर में आप किसी भी जगह से पूछ लें, ये बात कहना कि जमीन खत्म हो चुकी है गलत है।
अभी जो विजय जी ने कहा कि जमीन ही नहीं है, केजरीवाल कहां से बना के देंगे, क्या आप सहमत हैं? दिल्ली में जमीन नहीं,
मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूं। ये विवाद है कि जो जमीन आपके हाथ में है आप उसको किस इस्तेमाल की तरफ लगाना चाहते हैं। फ्लाईओवर बनाना चाहते हैं, एयरपोर्ट बनाना चाहते हैं, या वहां मॉल बनाना चाहते हैं।
या वहां मॉल बनाना चाहते हैं?
एक्सपेंशन और बिल्डरों के लिए जमीन आपको मिलती रहती है। तो ऐसे कैसे हो सकता है हमारी बस्तियों की आबादी बीस से पच्चीस प्रतिशत आबादी तीन से छह प्रतिशत जमीन पे रहती है, तीन से छह प्रतिशत। हम एकड़ों और एकड़ों की बात नहीं कर रहे, हम शहर की पच्चीस प्रतिशत आबादी के लिए दस प्रतिशत जमीन की बात कर रहे हैं।
फुट की बात कर रहे हैं, दस फुट, दस बाई दस।
विकास में अगर ये विवाद हम नहीं करेंगे, जमीन को इस्तेमाल करने का निश्चय चाहिए, जमीन ढूंढने की जरूरत नहीं है।